स्वागत है फ्रेंड्स आपके अपने होम साइंस क्लास में। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे, ठीक है ना। क्रम वाइज पढ़े जाइए और अच्छे से रहिए, मस्त रहिए, आगे बढ़ते रहिए, ठीक है ना। आइए देखते हैं कि हम लेसन में क्या पढ़े थे। तो लेसन में हम पढ़े थे कार्य, आजीविका तथा जीविका, ठीक है ना। हमने बहुत चीजें जाना कि किस प्रकार से कार्य करके, किस प्रकार कार्य के द्वारा अपने व्यवहार के अकॉर्डिंग, अपने सोच के अकॉर्डिंग, अपने लक्ष्य के अकॉर्डिंग हम किस तरह का कौन सा कार्य करके अर्निंग मनी पा सकते हैं, अपने पेशे, जॉब या फिर आय में बढ़ोतरी कर सकते हैं तथा जीविका एक अच्छे तरह से जीविकोपार्जन कर सकते हैं ना, जीविका का निर्वहन कर सकते हैं। इसके अलावा हमने जाना कि किस किस तरह से व्यवसाय किए जाते हैं, कितने प्रकार के व्यवसाय हो सकते हैं, ठीक है ना, कौन कौन से व्यवसाय आप चुन सकते हैं, इन चीज़ों को हमने बहुत अच्छी तरह से जाना। और आइए इसके अलावा हमने क्या देखा कि भारतीय कलाओं के, भारत के परंपरागत व्यवसाय के बारे में जाना, भारत के परंपरागत कढ़ाई, साज सज्जा, इसके बारे में हमने जाना, बहुत सारी जानकारियां। अब आइए देखते हैं कि हमें पढ़ना क्या है, ठीक है ना। ये देखिए बहुत राज्यों के बारे में हमने जाना कि वहाँ का क्या चीज प्रसिद्ध है। अब केरला का क्या है, नारियल शिल्प कला है। अब ये सब देख रहे हैं, नारियल द्वारा बनाए जा रहे हैं, ठीक है ना। आसाम का बांस का शिल्प है। सो हम ये सब पढ़ चुके हैं। आगे बढ़ते हैं कि कहाँ से हमें पढ़ना है। आज हम पढ़ेंगे कार्य, आयु और gender, ठीक है ना। थोड़ी सी पीछे का रिवीजन हो जाता है तो क्लास पढ़ने में मजा आता है, समझ में आता है कि हाँ ये हम पढ़ चुके हैं, ठीक है ना। इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि क्लास को क्रम वाइज जरूर देखते रहिए, तभी आपके समझ में आएगा, बीचों बीच से नहीं समझ, लेक्चर वाइज आप देखते रहिए, ठीक है ना, क्रम वाइज। आइए देखते हैं कि कार्य, आयु और gender, अर्थात देखिए आपके चैप्टर का क्या नाम है, कार्य, आजीविका और जीविका। उसी में से कार्य को ले आके यहाँ पे रख दिया है, ठीक है ना। क्या किया है, कार्य को यहाँ रख दिया और कह रहा है कि कार्य किस प्रकार से आयु और gender पे प्रभावित होता है, या फिर किस प्रकार से कार्य के द्वारा ये किए जाते हैं, किस तरह से बांटे जाते हैं कार्य को, ठीक है ना, इनके द्वारा। अब देखते हैं किसी कार्य बल के सदस्यों की आयु और लिंग, ठीक है ना, अर्थात सेक्स, व्यक्तिगत और व्यवसायिक जीवन की कार्य पद्धति को व्यक्ति के दृष्टिकोण, जिसे कहते हैं व्यष्टि दृष्टिकोण, ठीक है ना, व्यक्ति के दृष्टिकोण को क्या कहा जा रहा है, व्यष्टि दृष्टिकोण। इसमें कंफ्यूज ना हो जाइएगा, इन्हीं व्यक्ति के दृष्टिकोण को ही, अर्थात जो व्यक्ति है ना, व्यक्ति के व्यक्तिगत दृष्टिकोण को बताया जा रहा है। अब यहाँ लिखा गया है ना व्यक्तिगत, क्या बताया जा रहा है, कोई भी एक व्यक्ति है तो उसका अपना व्यक्तिगत पर्सनल मैटर कोई है, तो उसे किससे इंगित किया जा रहा है, व्यष्टि दृष्टिकोण से, ठीक है ना। और समाज तथा राष्ट्र को, राष्ट्र दृष्टिकोण अब देखिए दोनों को एक साथ जोड़ दिया गया, किसके साथ? समाज और राष्ट्रीय दृष्टिकोण को क्या कहते हैं? समष्टि दृष्टिकोण को दोनों तरह से प्रभावित करता है। और क्या प्रभावित करता है? ये जो उनके कार्य करने के तरीके हैं, अर्थात आयु और gender, ठीक है ना। gender का मतलब जान रहे हैं आप, समझ ही रहे होंगे कि लड़का हो, लड़का हो या लड़की, ठीक है ना, महिला हो या पुरुष हो, लड़का हो लड़की हो, जो भी समझिए, गर्ल बॉय, ठीक है ना। तो उन्हीं को कहा जा रहा है कि किस तरह से ये, अब अब व्यक्तिगत में समझ लीजिए, कोई एक व्यक्ति है, चलिए हम अब अपने सब्जेक्ट से लेके ही हम आपको एग्जाम्पल देते हैं। अब कोई व्यक्ति है, उनकी बेटी बड़ी हो गई है, तो वो क्या कह रहे हैं कि हम अपने बेटी का विवाह करेंगे, जबकि उनकी बेटी क्या है, 18 साल की आयु के कम की अभी है, ठीक है ना। तो उनका व्यक्तिगत ये पर्सनल मैटर है, तो उनके दृष्टिकोण को यह कहा जा रहा है। और समाज तथा राष्ट्र के दृष्टिकोण, अब समाज क्या करेगा, संविधान में कितने वर्ष को विवाह के लिए किया गया है, 18 वर्ष के लिए, लड़कों का कितना, 21 वर्ष का, ठीक है ना, 21 वर्ष का कर दिया गया है। तो उसी बात को कहा जा रहा है कि अब क्या ये व्यक्ति जो हैं वो 18 वर्ष से कम आयु की अपनी बेटी को शादी करने के लिए कह रहे हैं, तो क्या इसे समाज या फिर जो राष्ट्र है मान्यता देगी? नहीं मान्यता देगी। तो लोगों के कार्य करने का अलग-अलग क्या है, व्यवहार है, फिर चाहे वो आयु के अनुसार या फिर gender के अनुसार, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, बच्चों और महिलाओं के स्वास्थ्य और विकास दाव पर होते हैं जब उनको ऐसे श्रम कार्य जबरदस्ती से लगा दिया जाता है। सही बात है, जो उनकी शारीरिक और मनोवैज्ञानिक शारीरिक और मनोवैज्ञानिक अवस्था के उपयुक्त नहीं होता है। जनसंख्या के इस खंड में बड़ी आयु वर्ग के लोगों ने अपने दृष्टिकोण से ध्यान देने की आवश्यकता है। आइए इन तीन समूहों के सामने आ रहे चुनौतियों को संक्षिप्त में विवेचन करते हैं। अब इसका मतलब क्या है, बच्चों और महिलाओं के स्वास्थ्य पर क्या दाव पेच वैसे ही पड़ रहा है। देखिए, उनकी आर्थिक स्थिति सही नहीं है, तो वो क्या तरह तरह के फैक्ट्रियों में, मिलों में काम करने लगते हैं, ठीक है ना, जबकि इस पे पाबंदी है, संविधान द्वारा यह नियम बनाया गया है कि कितने आयु के बच्चे हैं, 16 वर्ष के आयु के बच्चे हैं, 14 वर्ष के आयु के बच्चे हैं, तो इस तरह के कार्य नहीं कर सकते हैं, 18 वर्ष के आयु के बच्चे हैं तो ये कार्य कर सकते हैं, ठीक है ना। महिलाओं से ऐसे कठोर कार्य ना करवाए जाएं, गर्भावस्था में उन्हें फ्री टाइम दिया जाए, ये सब तरह तरह के वो बने हुए हैं ना, तो उसी को कहा जा रहा है। अब मान लीजिए आप कोई बच्चा क्या 6 वर्ष का है, कोई छह वर्ष का है, कोई बारह वर्ष का है, कोई अड़तालीस का है, कोई साठ वर्ष का है, तो क्या बुजुर्गों से हम वो ईंट ढोने का काम करवा सकते हैं? वयस्क तो करेंगे ही करेंगे, ठीक है ना। बारह साल छह साल इनसे हम काम कार्य करवा सकते हैं? नहीं। अब gender में ले लीजिए, महिला है, महिला है या फिर पुरुष है, पुरुष है, तो क्या जो कार्य पुरुष करता है वो महिला कर सकती है? नहीं। कुछ कार्य ऐसे, अब तो हाथ से हाथ मिला के महिलाएं चल रही हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सारे कार्य कर लेती हैं, तो उसी को कहा जा रहा है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, दाव पर लगा। जनसंख्या के इस खंड में बड़ी आयु के वर्ग के लोगों में दृष्टिकोण को ध्यान में रख, रखना आवश्यक है, ठीक है ना। अब क्यों ध्यान में, अब टीचर है, अब टीचर का क्या काम है? पढ़ाने का काम है, टीचर का पढ़ाने का काम है। उनसे कह दिया जाए ईंट ढोने के लिए तो वो ढोएंगे? नहीं ढोएंगे। जबकि वहाँ क्या जो आर्थिक स्थिति थी महिलाएं जूझ रही हैं, वो कहीं कहीं जाके ईंट ढोने का भी काम कर रही हैं। अब वैज्ञानिक है, अपना सर्च का काम कर रहे हैं, रिसर्च का काम कर रहे हैं, तो वो क्या पढ़ाने का काम करेंगे बच्चों को? छोटे छोटे बच्चों को पढ़ाने का काम करेंगे? नहीं करेंगे। तो उन्हीं सब बातों को इसमें मेंशन किया गया है। आगे देखते हैं, कार्य के संबंध में gender मुद्दे, अर्थात जो कार्य है, कार्य का मतलब काम, कोई भी काम समझिए, ठीक है ना, एनीथिंग, कोई भी काम ले लीजिए, और उनका संबंध किससे लिया गया है? gender, अर्थात महिला हो या पुरुष हो, या फिर आगे और देखते हैं क्या दिया है इसमें। जीवन के अधिकांश स्वरूपों में प्रकृति ने जैविक और कार्यात्मक भिन्नताओं को भली भांति स्थापित करते हुए स्त्री और पुरुष में भेद किया है, ठीक है ना। और ये किसे कहा कह रहा है? प्रकृति को, कि प्रकृति ने ही जीवन में क्या जैविक और कार्यात्मक भिन्नताओं को भली भांति अलग कर दिया है। अब हमने क्लास 11 में पढ़ा है कि किस तरह से किशोरावस्था में परिवर्तन होती है, तो वो परिवर्तन किसके कारण होती है, आपने पढ़ा है ना बहुत डिटेल में, हार्मोन के कारण होती है। अब ये हार्मोन आपका क्या है, आप स्वयं कर रहे हैं, डॉक्टर कर रहा है, कोई नहीं कर रहा है, प्रकृति द्वारा हो रहा है। ये प्रकृति का नेचर है कि आप बारहवीं साल में जाएंगे, ग्यारहवीं साल में जाएंगे तो आपके अंदर हार्मोन में परिवर्तन होगा, जिसके द्वारा क्या होगा, जैविक परिवर्तन होगा आपके शरीर में, ठीक है ना। इसी बात को कहा जा रहा है। शारीरिक भिन्नता होती है, हर कोई, हम एक ही माँ के गर्भ से बच्चे जन्म लेते हैं, हम कितने भाई बहन होते हैं, होते हैं ना, दो चार दो एक, जो भी भाई बहन होते हैं, लेकिन क्या होते हैं, हम सबके अलग अलग बनावट, जैविक स्ट्रक्चर, हमारे खुद दे फिगर, सब क्या है, अलग अलग होता है। तो ये क्या कौन निर्णय करता है? प्रकृति। वही कहा जा रहा है कि प्रकृति जैविक और कार्यात्मक भिन्नताओं को भली भांति स्थापित करते हुए स्त्री पुरुष में भेद किया है। खुद प्रकृति ही वो करते हैं। अब शिशु जब जन्म लेता है तो होता है ना, बेटी पैदा हुई है कि बेटा पैदा हुआ है, ये होता है ना, बहुत खुशी से लोग पूछते हैं तो क्या हुआ, बेटी पैदा हुआ, तो किसके द्वारा जाना जाता है? लिंग द्वारा। तो उसी को कहा जा रहा है सामान्य मानव जाति को दो लिंगों में बांटा गया है, ठीक है ना, महिला है और पुरुष है, इसमें कोई बात नहीं है, आपको खुद पता होगा, पुरुष और स्त्रियां। परंतु अभी हाल में भारत में सर्वोच्च न्यायालय ने पार gender, पार gender का अर्थ है ट्रांसजेंडर लोगों को तीसरे gender के रूप में मान्यता दी है। अब यहाँ समझने की कोशिश कीजिए, यहाँ तो क्या है, लड़का लड़की हो गई, महिला पुरुष हो गए ना, आपको सीधे जान जाते हैं कि हाँ ये महिला है ये पुरुष है, उनके शारीरिक स्ट्रक्चर से, उनके हाव भाव से, उनके जो भी आ, ये प्राकृतिक नेचर है। और ये किससे मिलते हैं? प्रकृति द्वारा मिलता है, स्वयं मनुष्य पे डिपेंड होता ना। तो जो लोग मारे मारा फिरते हैं ना कि बेटा चाहिए बेटा चाहिए, हर जगह बेटे ही दिखाई देते, हम बेटियों का नाम ही नहीं होता, ठीक है ना। तो ये क्या है, प्रकृति दे रहा है। अब प्रकृति ने और भी क्या दिया है, जो ये पार gender है, ठीक है ना, ट्रांसजेंडर है, और जिन्हें और किस नाम से भी जाना जाता है, तीसरा gender. अब ये ना ही ना ही पुरुष होते हैं और ना ही, ठीक है ना, स्त्री होते हैं। तो इन्हें क्या कहा गया है, पार gender कहा गया। और इन्हें भी अब सरकार ने क्या दिया है, मान्यता दे दिया गया है, है ठीक है ना। ये अब यहाँ पे ये भिन्न हो जाते हैं। तो आगे देखते हैं, जो कि क्या है, किसी gender में नहीं आते हैं। ये लोग क्या होता है, किसी gender में नहीं आते हैं। तभी तो देखते हैं ना, इनका समाज अलग होता है। अगर ये जान जाते हैं कि इनके gender के बच्चे पैदा हुए हैं तो ये तुरंत ले जाते हैं, उनमें हमारा कोई छेड़छाड़ नहीं है, कोई रोक टोक नहीं है, क्योंकि इनका समाज अलग होता है, ठीक है ना। इनका व्यवहार, इनका रहन सहन, इनका तौर तरीका इनका अलग होता है। तो ये भी अपना जीवन निर्वहन कर रहे हैं बहुत अच्छी तरीके से। तो इसी बात को बताया गया है कि हम क्या हैं, तीन तरह के लोग होते हैं, जो कि क्या है, प्रकृति ही देता है, किसी का अपने वश में नहीं है। जिन्हें पारलैंगिक पार परिधानिक इत्यादि कहा जाता है। अब इन्हें और क्या कहा जाता है? पारलैंगिक, पार परिधानिक भी कहा जाता है। लिंग, सेक्स तथा स्त्री पुरुष gender जैविक के लिए सामाजिक सांस्कृतिक दृष्टिकोण की भिन्नताओं को इंगित करता है। अब सही बात है, शादी विवाह क्यों होता है? अगर ब, ब, देखते हैं आप, शादी विवाह होता है, भैया का है, दीदी का, किसी का भी हो गया तो क्या होते हैं वंश चलाने के लिए। हमारे इंडिया में तो ये कल्चर है कि ये परंपरा है कि अच्छा एक दो बच्चे हो जाएं, तो ये क्या है? जैविक है, सामाजिक संस्कृति का बढ़ावा है। आप देखते हैं जिनको नहीं होता है वो भी कितने परेशान होते हैं। तो ये प्रकृति द्वारा दिया हुआ ये क्या है हमारे लिए, वो अमृत समझिए या फिर जो भी अच्छे शब्दों का प्रयोग करिए, जो भी हमारे लिए है, आशीर्वाद है, ठीक है ना। कोई माँ माँ बन जाती है तो आप देखिए कितने घर में सभी कितनी खुशहाली आती है, आती है ना, क्योंकि उनका वंश चलता है, फिर चाहे बेटा हो के चाहे बेटी हो के, वो माँ तो बन जाती हैं। तो उसी बात को कहा जा रहा है। और माँ जब बनती हैं तो वही फिर किसी न किसी शिशु को जन्म देती हैं, फिर चाहे वो बेटी हो के चाहे बेटा हो के, जो हमें प्रकृति द्वारा क्या है, एक आशीर्वाद मिलता है, ठीक है ना। बहुत लोग ऐसे हैं कि नहीं हो रहा है तो देखिए वो कितने समस्याओं में होते हैं, तरह तरह की चीजें हैं, दिखाना सुनाना, दवा वगैरह, ठीक है ना। तो ये प्रकृति द्वारा दिया गया एक हमारे लिए क्या है, आशीर्वाद है। सेक्स और gender शब्द अक्सर बदल अदल बदल कर उपयोग में ले लिया जाता है, ठीक है ना, परंतु निश्चित रूप से इनमें भिन्न अर्थ सेक्स अनुवांशिक। अब वही अनुवांशिक क्या है कि विवाह स्वरूप बंधन के बाद क्या होता है, हर कोई माँ बनना चाहता है, हर कोई पिता बनना चाहता है। जनन अंगों इत्यादि के आधार पर जैविक वर्ग से संबंधित है, ठीक है ना। अनु अनुवांशिक किससे संबंधित है? जैविक वर्ग से। जबकि gender सामाजिक पहचान, जबकि gender सामाजिक पहचान पर आधारित है। अब gender क्या है? अब अर्थात जो सेक्स है अनुवांशिक जननांगों के द्वारा इस जैविक वर्ग से संबंधित है, और ये जो gender है, को, कोई लड़का है कोई लड़की है, ये सामाजिक पहचान देता है। दूर से ही कोई लड़की आती है तो हम कहते हैं ना कि बहुत सुंदर लड़की है। दूर से ही कोई लड़का स्मार्ट आता है ना तो कहता है हीरो जैसा लग रहा है, बहुत सुंदर है। तो हम कैसे जानते हैं कि लड़का है लड़की है? ये समाज पहचान देता है। जब से शिशु जन्म ले लेता है तब से ये उस उ, उसी रूप में ढाला जाता है कि ये लड़का है ये लड़की है, ठीक है ना। तो वही बता रहा है कि जबकि gender सामाजिक पहचान पर आधारित है। gender का मतलब लड़की और लड़का सामाजिक पहचान पर आधारित है, ठीक है।
लड़की। नर शब्द लड़कों और पुरुष को बताता है। अब यहाँ नोट करिएगा, बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं कि नर माने नारी, ऐसा होता है ना, डिस्टर्ब होता है ना, नर मतलब नारी बोल देंगे, ठीक है ना। जबकि मादा शब्द, अब यहाँ नोट कर देते हैं हम, मादा शब्द किससे, लड़कियों को और महिलाओं को इंगित किया जाता है, ठीक है ना। मादा मतलब वैसे ही जान जाइए कि माता, माता, और जो नर है, नर माने पुरुष, छोड़ दीजिए, ठीक है ना, कोई कंफ्यूज नहीं होगा इसमें। मैं भी पहले डिस्टर्ब हो जाती थी। मादा मीन्स माता समझिए और नर मीन्स पुरुष। कभी-कभी ऐसा लगता था कि नर मीन्स नारी, है ना, तो वही बता रहा है। पहले मादा, मादा में इस माता को बता दीजिए, फिर जो बचे नर वो क्या है, पुरुष है। हम पुरुष को हम बात करते हैं ना कि ये नर है, आ, मतलब पढ़ने लिखने के तौर तरीके में आप देखिए ये शब्द आ गया ना, तो नर है, और ये क्या है, मादा है, जिससे हम लड़की और महिला को दर्शाते हैं। लिंग का बाहरी प्रमाण प्राथमिक यौन अंगों को जानने से होता है, ठीक है ना। प्राथमिक, अब बारहवीं साल में जिस जिस ईयर में आप पढ़ाई कर रहे हैं, तरह तरह के हार्मोन्स चेंज होते हैं, तो आपके शारीरिक बनावट से ही ये प्राथमिक पहचान दे देता है, ठीक है ना। मेंस साइकिल शुरू होना, मासिक धर्म का आना, लड़कों के चेहरे पे दाढ़ी मूछ का आना, फिगर में बदलाव होना, तो क्या है, ये सब हमें प्राथमिक पहचान दे देता है। ऐसे ऐसे एक्स एक्स और एक्स वाई अथवा अन्य दूसरे गुणसूत्र संयोग के कारण होता है, ठीक है ना। अब एक्स एक्स मिलके क्या बनती है, जिस भी माँ के गर्भ में ये क्या आ, निषेचन क्रिया द्वारा जहां भी एक्स एक्स गुणसूत्र मिलते हैं, ठीक है ना, गुणसूत्र मिलते हैं, वहां क्या होती है, लड़की पैदा होती है, लड़की जन्म होता है। और जहां भी एक्स वाई मिलता है वहां क्या होता है, लड़का, ठीक है ना। इसी बात को यहाँ मेंशन किया गया, इसे नोट कर लीजिएगा। ऐसे क्वेश्चन पूछ लेता है कि एक्स एक्स तो नवजात शिशु है का संबंध है तो लड़की से है, एक्स वाई जो है वो लड़का इंगित करता है, ठीक है ना। खैर आपको पता होगा। अन्य दूसरे गुणसूत्रों को संयोजन के कारण होता है, और जो तीसरा है पार gender है, संयोजन के कारण। प्रत्येक समाज में सामाजिक और सांस्कृतिक प्रथाएं तय करती है कि विभिन्न जेंडरों को कैसे व्यवहार करना चाहिए। सही बात है, हम जब से बेटियां जन्म ले लेते हैं तो ये होता है ना कि बड़ी हमें सहनशील सिखाया जाता है, हमें पढ़ाई के साथ अच्छा घर में दादी को चाय दे दो, बाबा को चाय दे दो, बाबा के सर पे तेल लगा दो, आ, मम्मी का थोड़ा हेल्प कर दो, ठीक है ना, कपड़े सूखने को डाल दो, ये वो, तो हम लड़कियां पहले से ही सीख लेते हैं। उन्हें उस तरह समाज में ढाला जाता है कि थोड़ा बहुत ये क्या हो के घर के भी काम काजों को अपने अंदर आ, वो सहनशीलता करते जाएं। और क्यों? क्योंकि आगे चल के उन्हें स्वयं कितना भी आगे बढ़ जाए, उन्हें स्वयं करना पड़ता है। और जिस तरह से लड़के होते हैं, लड़कों के लिए उनका व्यवहार किया जाता है। तो ये शुरू से ही हमारी संस्कृति हमें बता देती है, ठीक है ना। और उन्हें किस प्रकार के कार्य करने में इस प्रकार के बचपन से ही व्यक्ति की पहचान बन जाती है, ऐसे ही हमारी पहचान बन जाती है, जो उनकी वृद्धि और विकास के साथ साथ निरंतर धीरे धीरे उनके व्यक्तित्व को प्रभावित करती है, ठीक है ना। हम धीरे धीरे बड़े होते हैं तो हम कहते हैं ना कि हमें, अब हम छोटे रहते हैं तो मम्मी मान लीजिए हमें भी पैंट टी शर्ट लोअर वगैरह पहना देती हैं, लेकिन क्या हम बड़े होते हैं तो जरूर कोई शादी फंक्शन हुआ तभी भैया भैया को देखिए वो कोट जीन्स वगैरह ही पहनते हैं, लेकिन हम क्या पहनते हैं उसमें? तब हमें तरह तरह के फ्रॉक हैं, तरह तरह के लहंगे हैं, साड़ी है, ये सब पसंद आती है। तो क्या है, ये समाज धीरे धीरे हम सीखते जाते हैं जब से शिशु जन्म लेता है, किसी की लड़के को किस तरह रहना चाहिए और लड़की को किस तरह रहना चाहिए, ठीक है ना। बात वही कहा जा रहा है। किसी भी समाज अथवा समुदाय के सदस्यों द्वारा अपनी भूमिका निभाना विशिष्ट रूप से अपेक्षित है, जैसे सामाजिक सांस्कृतिक प्रथाएं चाहती हैं। इस प्रकार स्त्री पुरुष की भूमिका को पहचान में मानदंड बनते हैं और स्थापित होते हैं, ठीक है ना। इसी तरह पता चलता है कि ये स्त्री हैं और पुरुष हैं, ठीक है ना। समय के साथ ये मानदंड और प्रथाएं अपने रूढ़िबद्ध हो गई हैं। अब कहीं कहीं रूढ़िबद्ध भी हो गई हैं। खैर ये तो ठीक है कि हमारी संस्कृति है, लड़कियों को ऐसे रहना चाहिए, लड़कों को ऐसे, ठीक है ना। लेकिन वो क्या हम खुद अपने आप में सोच रखते हैं। अब हम बारह बजे रात को कहीं निकले तो हमें स्वयं में डर लगेगा, भले ही हम कितने बड़े हो जाएं, ऑफिसर बन जाएं। लेकिन वहीं देखिए हमारे साथ अगर पापा हैं, भैया हैं, मामा चाचा कोई भी हैं, एक भले ही वो हमसे एज में छोटे रहे हों, तो हम बारह बजे रात को भी निकल सकते हैं, ठीक है ना। तो ये संस्कृति समाज हमारे अंदर खुद भरी होती है। तब प्रत्येक सदस्य का सामान्य और अपेक्षित व्यवहार समझा जाने लगा। यद्यपि ये, लेकिन हाँ ये सॉरी यहाँ बताने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन ये कहीं कहीं रूढ़ियाँ बद्ध हो गई हैं। अब कहीं कहीं बेटियां भी तो बहुत स्ट्रांग हैं, कहीं कहीं महिलाएं भी तो बहुत स्ट्रांग हैं। क्यों महिलाएं और बेटियां भी तो पुलिस वर्क का काम कर रही हैं और भी बहुत बहुत चीजें हैं, तो वो साहसी बन रही हैं। लेकिन उन्हीं चीजों को कहीं कहीं किसी घर में क्या किया जा रहा है, रोका जा रहा है, ठीक है ना। यद्यपि ये मानदंड और प्रथाएं कहीं भी लिखी हुई नहीं है कि नहीं लड़कियों के लिए यही है कि वो घर का काम देखें, बाहर का थोड़ा बहुत देखें, फुल छूट लड़कों के जैसे ना दिया जाए, ये कहीं भी मेंशन नहीं है, ठीक है ना। लेकिन ये क्या समाज और संस्कृति बना देता, और ना ही इनके लिए कोई नियमों की किताब है, ठीक है ना। देखिए कहीं कोई नियम नहीं है कि बेटियां ऐसी रहेंगी, महिलाएं ऐसे रहेंगी, ठीक है ना। ये तो सामान्यतः एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित होते रहते हैं, ठीक है।
अब हमारी बुआ ऐसे रह चुकी है तो हम भी ऐसे रह रहे हैं। बाबा किसका उदाहरण देते हैं? दादी बाबा, बुआ का। अब हम भी घर में हैं, हम बेटियां हैं तो हमारा, हमें दीदी का उदाहरण दिया जाएगा। तो ऐसे है, निरंतर चलती रहती है। और चाहे बेटे हो के तो बेटे के कार्यों को लेके उदाहरण दिया जाता है और निरंतर चलन में रहते हैं। अतः यह कहा जाता है कि gender शब्द की रचना सामाजिक रूप से बनाई गई है, ठीक है ना। gender शब्द की अर्थात ये लड़का है, ये लड़की है, इस शब्द की रचना कौन किया है? सामाजिक रूप से बनाया गया है, ठीक है ना। कहीं भी मेंशन नहीं है बुक वगैरह में। सामान्य और अपेक्षित व्यवहार से अलग अलग किसी भी तरह का विचलन अनौपचारिक, परंपरागत और कभी-कभी आज्ञा अवज्ञाकारी भी हो जाता है, ठीक है ना। फिर भी समय बीतने के साथ साथ भूमिकाएं और आचरण विकसित हो रहे हैं, है ना, विकसित हो रहे हैं। जैसे जैसे लोग बढ़ते जाते हैं अपने आयु में, उस तरह से क्या होती है, उनकी भूमिकाएं बदलती रहती हैं, ठीक है ना। जिसका परिणाम परिवर्तन के साथ निरंतरता में हो रहा है, जो निरंतर चलता रहता है, ठीक है ना। यह देखा जा सकता है कि अब क्या कोई लड़की छोटी है, छह साल की है, तो वो अलग एकदम फ्री दिमाग से घूम रही है। बारह साल की हो गई तो उन्हें थोड़ी सी अंदर वो आ जाती है, सोच समझ आती आ जाती है कि हमें कब बाहर निकलना चाहिए कब नहीं। हम स्कूल गए सीधे तो हमें सीधे फिर स्कूल से यहीं आना चाहिए, कहीं और जाए तो मम्मी पापा से बताना चाहिए, लड़के हुए चाहे लड़कियां हुई, तो ठीक है ना। तो उसी परिवर्तन को बताया जा रहा है कि निरंतर परिवर्तित होता रहता है। फिर वो आगे पढ़ लिख के जॉब पाती हैं तो थोड़ा और स्ट्रांग हो जाती हैं, उन्हें वो छोटी छोटी बातें नहीं बताना पड़ता है मम्मी पापा को, ठीक है ना। तो वो बदलती रहती है। यह देखा जा सकता है कि आदमी रोटी कमाने वाला और घर संभाल संभालने वाली स्त्रियां जैसी बरसों पुरानी भूमिकाएं बदल रही हैं। अब क्या हो रहा है, बदलाव आ ही रहा है। परंतु पूरे भारत में स्त्रियां उत्पादन संबंधी कार्यों से और कुछ समाजों विपणन कार्यों में भी जुड़ी हुई हैं, ठीक है ना। अब किससे जुड़ी हुई हैं कुछ जगह स्त्रियां, कहाँ गया कार्यों में, अर्थात कुछ समाज विपणन कार्यों में जुड़ी भी हैं और किससे, जो खेत खलिहान के कार्य हैं उनसे भी। ग्रामीण भारत में स्त्रियां कृषि, पशुपालन गहनता से और व्यापक रूप से जुड़ी हुई हैं, ये सही बात है। और शहरी क्षेत्रों में भी निर्माण कार्यों में कार्यरत हैं, ठीक है ना, अथवा घरेलू सहायिका के रूप में रोजगार प्राप्त कर रही हैं। घरेलू सहायिका मतलब घर का ही काम कर रही हैं। अब जो ग्रामीण महिलाएं हैं वो देखते हैं ना, खेतों में भी काम करती हैं, खेतों में भी वो क्या फसलों को काटना, लगाना, रोपना, तरह तरह के काम है, पशुपालन करना, पशुओं के लिए चारे लाना और सब देखते हुए ये सब कार्यों को करती हैं महिलाएं, ठीक है ना। और शहरों में निर्माणिक कार्य, अब कहीं पे फैक्ट्रियां हैं तो उसमें अपना जॉब के लिए कार्य कर रही हैं, प्राइवेट जॉब है चाहे जो भी चीजें हैं, थोड़ी वैसी हैं तो ईंट वगैरह ढोने का काम कर रही हैं, अथवा घरेलू सहायिका, अब घर पे माँ माँ है काम करती हैं तो वो क्या कर रही हैं, एक हमारे हम हमारे लिए पौष्टिक आहार तैयार कर रही हैं, ठीक है ना, जो कि क्या है, प्राप्त कर रही हैं, रोजगार प्राप्त कर रही हैं, ये सभी। और घर से भी वो क्या कर रही हैं, रोजगार। आप देख रहे हैं ना, बहुत तरह की बेकरी बनाने का काम चल रहा है, बहुत तरीके के ये टिफिन लंच बॉक्स तैयार करने के, तो उसी को कहा जा रहा है। ये सभी कामकाजी महिलाएं हैं और किसी न किसी रूप में परिवार के आय में योगदान कर रही हैं। अब ये कार्य करती हैं तो पापा के साथ क्या है, उनके आय में योगदान ही तो कर रही हैं, जो भी थोड़ा बहुत वो कमा लेती हैं, ठीक है ना। बहुत से परिवारों में अकेले महिलाएं कमाने वाली हैं। कमाने से सक्रिय भागीदारी और परिवार के संबंधों में योगदान देने के बावजूद स्त्रियों को स्वतंत्रता रूप से निर्णय लेने और स्वतंत्र रहने में मनाही है, ठीक है ना। भले ही कोई स्त्रियां सर्विस कर रही हैं, उनके घर के जेंट्स नहीं, उनके हस्बैंड नहीं सर्विस में है, उनकी जॉब लग गई है, फिर भी उन्हें क्या है, वो स्वतंत्रता नहीं दी जाती है कि जो कि पुरुष एक सर्विस पा के स्वतंत्र हो जाता है। कहीं कहीं ये है, हर जगह नहीं है, बहुत जगह तो लोग खुश हो जा रहे हैं कि चलो कोई तो पाया दो में से, लेकिन कहीं कहीं अभी ये है, ये रूढ़ियां चल रही हैं कि भले ही स्त्री पा जाए जॉब। इस कारण स्त्रियों में निरंतर शक्तिहीन चली आ रही है और इसीलिए स्त्रियां थोड़ी मन की क्या होती हैं, शक्तिहीन हो जाती हैं कि हम इतना कर रहे हैं, भाई वो बाहर का जॉब भी कर रही हैं, घर में भी बच्चे हैं, स्वयं अपना देखभाल है, साथ में जो भी है उनका देखभाल है, फिर भी उन्हें वो स्वतंत्रता नहीं दी जा रही है, वो खुशी नहीं दी जा रही है, तो वो क्या हो रही हैं, शक्तिहीन होती चली जा रही हैं। और समय की मांग और इन्हें शिक्षित करें, सशक्त बनाएं, समर्थन बनाएं और समाज में समर्थ बनाएं और समाज में उचित स्थान और अपनी बात कहने का अधिकार दें, ठीक है ना। वही कहा जा रहा है कि तो स्त्रियों को उन्हें शिक्षित करें, ज्यादा से ज्यादा सशक्त बनाएं कि वो स्वयं अपने पैर पे खड़ा हो सके, उतनी सामर्थ्य वो रखें और उचित स्थान और अपनी बात को, उनकी बात को अधिकार दिया जाए, ठीक है ना। महिलाएं तब सशक्त नहीं हो सकती हैं जब तक कि घर घर पर किए गए उनके कार्यों का मूल्य नहीं आंका जाता है, ठीक है ना। अब कितना भी कोई महिलाएं टाइम से क्या होता है, सुबह को उठती है ना, पापा के लिए सारी तैयारी है, उनके लिए खाना वगैरह है, बच्चों का लंच है, टिफिन है, उनके ड्रेस है, प्रेस करना है, तरह तरह के काम होते हैं। फिर अपना है पूजा पाठ है, देखना है, तब तक दादी बाबा के चाय का काम हो गया, उनके दवा का टाइम हो गया। उन अगर दादी बाबा हैं, बूढ़े बुजुर्ग हैं, तो उनके खाने का जरूर थोड़ा सा अलग वो रहेगा, बच्चों को लंच का अलग रहेगा, तो दो तीन तरह का तो वो पहले व्यंजन तैयार करती हैं, दो तीन तरह का तो खाना बनाती हैं। उनके रोटी में घी है, उनके रोटी में घी नहीं, उनकी दाल फ्राई है, उनकी दाल फ्राई नहीं। तो ये क्या है, अगर उनके कार्यों का मूल्य नहीं आंका जाता है तो उसे सवेतन कार्य के बराबर नहीं माना जाता है, ठीक है ना। वो इतना कार्य करती हैं फिर भी उन्हें क्या, उन्हें वेतन के बराबर नहीं माना जाता। महिलाओं को घर चलाने वाली गृहिणी मानते हुए घर पर किए गए उनके कार्यों का शायद ही मूल्यांकन किया जाता है, शायद ही कहीं मूल्यांकन किया जाता है कि हाँ, मूल्यांकन का मतलब कि हाँ तुम बहुत अच्छे से घर को चला रही हो। ये थोड़ी ना है कि कोई सर्विस कर रहा है, कोई कमा रहा है तो स्वयं उससे नहीं घर चल सकता, नहीं चल सकता, ठीक है ना। जबकि उसे स्त्रियां घर में संभालती हैं तो उनका भी मूल्यांकन करना होता है कि हाँ तुम समय से सबका समय से भोजन मिलता है, वो जो भोजन मिलता है वो पौष्टिक होता है, ठीक है ना, पौष्टिक होता है। और क्या बचत भी करती हैं, मित्र मितव्ययी भाव से वो रहती हैं, बचत को ध्यान में रखती हैं, ठीक है ना। और इसे आर्थिक गतिविधियों के रूप में भी गिना नहीं जाता, और आर्थिक गतिविधि में नहीं गिना, परंतु ये कहावत है कि धन बचाना धन कमाना है, महिल धन बचाना धन कमाना है, ठीक है ना। महिलाएं परिवार के भरण पोषण के लिए अपने जीवन के सभी स्तरों माँ, बहन, बेटी, पत्नी और दादी के रूप में घरेलू कामकाज या परिवार के अन्य कार्य करती हैं, ठीक है ना, करती ही हैं। माँ का तो काम देख लीजिए, बहन है, बहन भी बहुत ध्यान देती है कि हाँ माँ का थोड़ा हेल्प, भाई का हेल्प कर दे, बहन का हेल्प कर दे, ठीक है ना। देखते हैं ना स्कूल टाइम पे क्या होता है, एक दूसरे की सहायता कर देती हैं। बेटी है, बेटी भी कार्य करती हैं, पत्नी है, पूरा ध्यान रखती हैं। अगर जैसे इनकम है उसी के हिसाब से हम खर्च करें, ऐसे ना करें वैसे ना करें, ठीक है ना। वो बहुत ध्यान देती हैं, तभी क्या होता है, जो भी इनकम है उसमें सही तरीके से चलता है घर के खर्चे। दादी के रूप में, अब दादी क्या है, अचार चटनी मुरब्बे तो बनाती ही हैं दादी, तो वो क्या है, वो अपने टाइम में घरेलू काम काज परिवार के अन्य कार्यों को करती हैं, ठीक है ना। उनके लिए उन्हें जीवन भर ऊर्जा की आवश्यकता होती है और इन कार्यों को करने के लिए ये कार्य कौन से हैं, शारीरिक कार्य हैं। क्या है, शारीरिक ये क्या है, शारीरिक कार्य। और शारीरिक कार्य में क्या लगता है, ऊर्जा लगता है, ठीक है ना, ऊर्जा लगता है। इस प्रकार के योगदान में परिवार के अन्य सदस्यों को अधिक दक्षता की भू, उनकी भूमिका निभाने और कर्तव्य पूरा करने में सहायता होती है। अतः महिलाओं द्वारा किए गए घरेलू कार्यों को आर्थिक योगदान और उत्पादन गतिविधियों की तरह महत्व देने की आवश्यकता है, ठीक है ना। उन्हें महत्व दिया जाए, ये नहीं कि पापा कमा के आ गए, पापा सर्विस से आ गए, जो ड्यूटी से आए ताना मारने लगे, चाय नहीं बना, पानी नहीं मिला, ये नहीं मिला, वो नहीं मिला। तो ये बहुत क्या है, ये गलत बात है। क्योंकि वो स्त्रियां भी जब तक आप ड्यूटी पे रहते हैं तब तक क्या होती है, वो घर के काम में लगी रहती हैं। अर्थात जितना आप ड्यूटी कर रहे हैं ना, उतना ही टाइम वो घर के कार्य को संभाल रही हैं, तब घर घर परिवार के सभी लोग क्या हैं, सही तरीके से चल रहे हैं, पारिवारिक स्थिति क्या है, सुचारू रूप से चल रही है, ठीक है ना। तो इस बात में महत्व देना चाहिए कि जो भी घर की महिलाएं हैं वो भी क्या कर रही हैं, वो सही तरीके से जब परिवार को चला रही हैं, तरह तरह अपने कार्यों को करके, तब आपकी क्या है, आपका भी जॉब सफल है करने में, ठीक है ना। नहीं तो कमाते जाइए, देखिए घर में कितना पैसे से क्या हो जाता है, कितना मेड लगा लो, कितने भी कार्य करवा लो, लेकिन ना ही आपको वो पौष्टिक भोजन मिलेगा, ना ही आपके बचत में वो बचत होगी, ठीक है ना, कुछ नहीं होगा। शारीरिक कार्य करने के लिए ऊर्जा की ऊर्जा की आवश्यकता के लिए कार्बोज की आवश्यकता हो, लेने की आवश्यकता होती है, ठीक है ना। इसका क्लास हम अलग देंगे आपको, वो करिएगा। tgt pgt के लिए मैं अलग से वो डालूंगी कार्बोज, बड़ा चैप्टर, तो उस, उसमें पढ़िएगा कार्बोज डिटेल से। आगे देखते हैं, घर के बाहर रोजगार के लिए काम करना उनके स्वाधी स्वाधीन होने में सहायक हुआ है और साथ ही उनके परिवार के संसाधनों में भी सुधार लाया है। महिलाओं ने अर्थव्यवस्था के प्रत्येक क्षेत्र में भाग लेना शुरू कर दिया है और उनमें बहुत सी उच्च पदों पर आसान आसीन है। सही बात है, कहीं पुलिस है, कहीं टीचर है, कहीं इंजीनियर है, कहीं डॉक्टर है, कहीं क्या है आईपीएस अधिकारी हैं, ठीक है ना। परंतु इससे महिलाओं पर दोहरा भार पड़ गया है, क्योंकि अभी भी उनसे यह अपेक्षा की जाती है कि वे घर का अधिकांश काम काज करें और मुख्य देखभाल करने वाली बनी रहें, ठीक है ना। मुख्य देखभाल क्या, अब अब कोई भी स्त्री है, विवाह तो होगा ही, विवाह होगा तो बच्चे जरूर होंगे और बच्चों का देखभाल वो स्वयं जरूर करेंगी। माँ है, क्या है, एक माँ है, तो माँ का रोल तो वो निभाएंगी निभाएंगी। तो क्या है, कार्य के साथ ये क्या है, किसी भी पद पे अगर आसीन है तो पद के साथ साथ उनको क्या ये भी कार्य करना पड़ता है। तो क्या हुआ, उनकी तारीफ करिए, उनके कार्यों को सराहना दीजिए, उनके कार्यों का मूल्यांकन करिए कि हाँ बहुत अच्छे से कर रही हो, उनको आगे बढ़ाइए, साहस दीजिए, ठीक है ना। सो आगे बढ़ेंगे तो लेक्चर बड़ा होगा। सो फ्रेंड्स, आगे का लेक्चर हम नेक्स्ट अगले लेक्चर में देखेंगे। अगर क्लास अच्छा लगे, सही से समझ में आ रहा होगा तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करिए, ताकि आसानी से हम आप तक पहुँचे, आप हमारे तक पहुँचे। सो फ्रेंड, तब तक के लिए बाय बाय।